हेलो फ्रेंड्स, मैं Bipin Prasad आपका अपना यूट्यूब चैनल Asianmaths पे स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज का मेरा टॉपिक है partnership यानी साझा। फ्रेंड्स, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन का अवश्य दबाइए ताकि नई नई वीडियो की जानकारी मैं समय समय पर दे सकूँ। तो फ्रेंड्स, partnership का फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। एक संयुक्त व्यापार में ए और बी ने आरंभ में लगाई गई पूंजियों का अनुपात नौ अनुपात आठ है। यहाँ ए है और ये क्या है, बी है। इसके पूंजी का अनुपात नाइन रेशियो एट है, क्लियर। तथा उसके लाभ का अनुपात कितना दिया हुआ है, तीन रेशियो चार दिया हुआ है। ये लाभ का अनुपात दिया हुआ है, ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या है, लाभ का अनुपात तीन बटे चार है। यदि ए का धन छः माह व्यापार में लगा रहा हो तो बताइए कि इस परिस्थिति में बी का धन कितने समय तक लगा रहा। ए क्या करता है, जितना वह पूंजी इन्वेस्ट किया है वह पूंजी कितने महीने के लिए इन्वेस्ट किया है, छः महीने के लिए इन्वेस्ट किया है। लेकिन बी कितने महीने के लिए इन्वेस्ट किया है ये आपको निकालना है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता चुका हूँ partnership के बहुत सारे वीडियो में आप देखिएगा कि जब मैं पूंजी को समय के साथ मल्टीप्लाई कर देता हूं वह किस में चेंज हो जाता है, लाभ में चेंज हो जाता है। यानी जब पूंजी को मल्टीप्लाई करेंगे समय के साथ वह चेंज हो जाता है लाभ में, राइट। तो पूंजी तो दिया हुआ है, और जब ए कितने मंथ के लिए इन्वेस्ट करता है, सिक्स मंथ के लिए, तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये किस में चेंज हो गया, ये चेंज हो गया लाभ में, पता है ना। और बी कितने समय तक लगा रहा है ये आपको मांग रहा है। बी का धन कितने समय तक लगा रहा, मान लेते हैं कि बी का धन एक्स समय तक लगा रहा, ये भी हो गया लाभ। ये लाभ का रेशियो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, नाइन मल्टीप्लाई सिक्स यानी फिफ्टी फोर, और यहाँ पर एट मल्टीप्लाई एक्स यानी एट एक्स। देख रहे हैं ना, ये लाभ है। इस लाभ का जो वैल्यू आया है इसमें रख दीजिए, क्योंकि यह दिया हुआ है लाभ का अनुपात तीन अनुपात चार, इस लाभ का वैल्यू कितना निकला हुआ है fifty four by eight x, यहाँ पर रख दीजिए। So fifty four by eight x equal to कितना, three by four. Cross multiplication कर लीजिएगा तो fifty four multiply three equal to eight x multiply three, therefore x का वैल्यू आप इजी वे में निकल जाएगा। बहुत आसान यह टेक्निक या मैं आपको बताया हूँ। तो फिफ्टी फोर, सॉरी यहाँ पर फिफ्टी फोर को फोर से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पर मैं फोर लिखूंगा, एंड, uh, किससे डिवाइड कीजिएगा, एट मल्टीप्लाई थ्री से। सो एक्स का वैल्यू निकल गया, एट फोर से कैंसिल हो जाएगा, फोर टू जा एट, एंड, uh, इसका वैल्यू आएगा fifty four by two multiply three यानी सिक्स, और ये फिफ्टी फोर में जब सिक्स से डिवाइड कीजिएगा तो आएगा कितना, नाइन। तो बताइए बी अब जो का जो पूंजी लगा रहा मार्केट में वह कितने समय तक लगा रहा, नौ महीने तक लगा रहा, यानी इसका ऑप्शन क्या आएगा, सी। बहुत ही ईजिएस्ट मेथड है यह। अब मैं ले चलता हूँ क्वेश्चन नंबर टू की ओर। अमित ने तीस हजार रुपये का निवेश करके एक व्यापार शुरू किया। यहाँ पर लिखिए अमित, राइट ना। तो अमित कितने रुपया लगाता है? तीस हजार रुपये वह इन्वेस्ट करता है, तीस हजार रुपये। कुछ समय बाद राहुल उस व्यापार में शामिल हो गया और उसने बीस हजार रुपये का निवेश किया। यहाँ लिखिए राहुल, और राहुल का कैपिटल दिया हुआ है बीस हजार, और रेशियो का नियम आप जानते हैं, इसको मैं कैंसिल कर सकता हूँ। नंबर ऑफ जीरो यहाँ भी फोर है, नंबर ऑफ जीरो यहाँ भी फोर है, तो इसको तो मैं कैंसिल आराम से कर सकता हूँ, राइट। यानी that is three ratio two. तो वर्ष के अंत में मुनाफे को दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित किया गया, यानी लाभ का अनुपात यहाँ पर दिया हुआ है टू बाय वन, यानी दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर मुनाफे का मतलब लाभ यानी प्रॉफिट। तो बताइए कि इस परिस्थिति में, इस साझा व्यापार में राहुल कितने महीने बाद शामिल हुआ था। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अमित के विषय में कुछ टाइम बाउंड नहीं दिया हुआ, इसका मतलब अमित ने बारह महीना के लिए अपना कैपिटल इन्वेस्ट करता है, और मान लेते हैं कि राहुल एक्स महीनों के लिए अपना कैपिटल निवेश करता है। और मैं बता चुका हूं, जब कैपिटल को यानी निवेश को जब टाइम से मल्टीप्लाई कर देते हैं समय के साथ, वह किस में चेंज हो जाता है? वह लाभ में चेंज हो जाता है। तो अब ये किसमें चेंज हो गया? ये लाभ में चेंज हो गया, क्योंकि यह पूंजी है और पूंजी को मैं समय के साथ मल्टीप्लाई कर दिया हूँ तो ये लाभ में चेंज हो गया। तो यहाँ लाभ का रेशियो क्या हो जाएगा? थ्री मल्टीप्लाई ट्वेल्व यानी थर्टी सिक्स और टू मल्टीप्लाई एक्स यानी टू एक्स, यानी इसका रेशियो होगा। इस लाभ का जो रेशियो निकला है इसका वैल्यू लेकर इसमें शिफ्ट कर दीजिए, यानी thirty six by two x equal to two by one. Solve कर दीजिए, थर्टी सिक्स को वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो थर्टी सिक्स आएगा और टू एक्स को टू से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फोर एक्स आएगा। सो एक्स का वैल्यू निकल जाएगा थर्टी सिक्स बाय फोर यानी नाइन महीने। यानी राहुल अपनी पूंजी नौ महीने के लिए इन्वेस्ट किया, लेकिन क्वेश्चन में क्या कर रहा है, ध्यान से क्वेश्चन देखिए, क्योंकि ऑप्शन में नाइन महीने भी दिया हुआ है। ऑप्शन में ये कह रहा है, बताइए कि इस परिस्थिति में, इस साझा व्यापार में राहुल कितने महीने बाद शामिल हुआ था। कह राहुल कितने महीने बाद शामिल हुआ था, क्योंकि राहुल ने नौ महीने काम किया बारह महीने में, इसका मतलब यही हुआ ना कि राहुल तीन महीने के बाद अपना पूंजी निवेश किया यानी व्यापार में शामिल हुआ, तभी तो वह नौ महीने काम किया। समझ रहे नहीं समझ रहे हैं? कहते कितने महीने के बाद शामिल हुआ, क्योंकि राहुल नौ महीने काम करता है, इसका मतलब है कि राहुल तीन महीने के बाद व्यापार में शामिल हुआ, तभी तो नौ महीना काम करेगा। इसलिए राहुल ट्वेल्व माइनस नाइन यानी थ्री महीने बाद व्यापार में शामिल हुआ, यानी ऑप्शन सी। क्लियर। अब मैं ले चलता हूं लास्ट क्वेश्चन की ओर। ए, बी तथा सी एक व्यापार में पाँच रेशियो चार रेशियो तीन के अनुपात में निवेश किया। यहाँ A ratio B ratio C, तो इसका ए का प्रत्येक का इन्वेस्टमेंट कितना दिया हुआ है, चूंकि रेशियो में है तो मान लेते हैं कि ए का जो इन्वेस्टमेंट है वह फाइव एक्स है, बी का इन्वेस्टमेंट फोर एक्स है एंड सी का इन्वेस्टमेंट थ्री एक्स है।
चार महीने बाद बी ने रुपये एक हज़ार का अतिरिक्त निवेश किया और आठ महीने बाद सी ने दो हज़ार रुपये का अतिरिक्त निवेश किया। एक वर्ष के बाद, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पर एक वर्ष के बाद यदि लाभ का अनुपात दिया हुआ है तो सी का आरंभिक निवेश किया था वो आपको निकालना है। इसमें कहा रहा है कि चार महीने के बाद बी ने एक हज़ार का अतिरिक्त निवेश किया, एक विषय में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसका मतलब ए ने बारह महीने तक अपना पूंजी निवेश किया, बी बारह महीने के लिए इन्वेस्ट किया, प्लस चार महीने बाद बी ने एक हज़ार का अतिरिक्त निवेश किया चार महीने के बाद, यानी आठ महीने, जो आठ महीने तक एक हज़ार रुपये अतिरिक्त निवेश किया, राइट। अब सी में आते हैं, आठ महीने बाद सी ने दो हज़ार का अतिरिक्त निवेश किया आठ महीने के बाद, यानी स्टार्टिंग में सी बारह महीने या पूंजी निवेश करता है प्लस और अतिरिक्त निवेश कितना करता है दो हज़ार रुपये, कितने महीनों के लिए, आठ महीने बाद, इसका मतलब चार महीने के लिए अतिरिक्त निवेश किया, बारह में से घटा दीजिए आठ को, आठ महीने बाद उसमें जंप किया, यानी चार महीनों के लिए, राइट। और रेशियो का ये नियम है, आप जानते हैं, इसमें भी फोर से डिवाइड कर दीजिए, कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। इसमें भी फोर से डिवाइड कर दीजिए, इसमें भी फोर से डिवाइड कर दीजिए। तो इसमें जब फोर से डिवाइड कीजिएगा तो इसका वैल्यू कितना आएगा, फिफ्टीन एक्स। इसको फोर से डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ पर आएगा ट्वेल्व एक्स प्लस, इसको फोर से डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ आएगा टू, टू मल्टीप्लाई वन थाउजेंड कितना आएगा, टू थाउजेंड रेशियो। इसको भी ट्वेल्व से फोर से डिवाइड कीजिएगा तो, तो नाइन एक्स प्लस, और इसको भी फोर से जब डिवाइड कीजिएगा तो ये आएगा टू थाउजेंड। राइट, ये निकल गया। ये क्या निकल गया पता है ना, लाभ निकल गया। क्यों लाभ निकल गया? क्योंकि आपने क्या किया, निवेश को जब मैं समय के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ वह लाभ में चेंज हो जाता है। कई बार ये मैं रिपीट कर चुका हूँ। सो फ्रेंड, अब क्वेश्चन में क्या कर रहा है, यदि लाभ का अनुपात पंद्रह अनुपात चौदह अनुपात ग्यारह रहा तो सी का आरंभिक निवेश कितना था। फ्रेंड यहाँ पर देखिए सी का लाभ कितना है, इलेवन एक्स है ना, ए का लाभ पंद्रह एक्स है, बी का लाभ चौदह एक्स है एंड सी का लाभ ग्यारह एक्स है। तो सी का लाभ यहाँ पर दिया हुआ है इलेवन एक्स और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सी का लाभ कितना दिया हुआ है, लाभ nine x plus two thousand, यहाँ लिखिए nine x plus two thousand equal to eleven x. So two thousand equal to eleven x में नाइन एक्स को माइनस कर दीजिएगा तो टू एक्स आएगा। सो एक्स के वैल्यू निकल गया तो दो हज़ार में दो से डिवाइड कर दीजिएगा तो एक हज़ार रुपये, राइट ना, एक्स के वैल्यू निकल गया। मान क्या रहा है सी का आरंभिक निवेश कितना था, स्टार्टिंग में सी का निवेश कितना था, सी का कितना निवेश था, थ्री एक्स, यही था ना स्टार्टिंग में सी का निवेश। सो थ्री मल्टीप्लाई एक्स का वैल्यू निकल चुका है वन थाउजेंड, इसमें रख दीजिए वन थाउजेंड, कितना आएगा थ्री थाउजेंड रुपीज। यानी सी का जो स्टार्टिंग में इन्वेस्टमेंट था वह कितने रुपये का था, केवल तीन हज़ार रुपये का था। तो ऑप्शन देख लीजिए तीन हज़ार रुपये कहाँ है, यहाँ पर है, यानी ऑप्शन ए। सो फ्रेंड्स, आज का यह वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा होगा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। जय हिंद।